Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी ट्वेल्थ क्लास की Flamingo बुक की सिक्स्थ पोम, जिसका नाम है a roadside stand. Fifth poem I guess, या fifth poem a roadside stand. और इसके पोएट कौन है? Robert Frost. Poem start करने से पहले मैं आपको Roadside Stand का मतलब बता देती हूँ क्या होता है। जब कोई हाईवे रोड होता है, यानी बहुत बिजी रोड होता है जहाँ बहुत ट्रैफिक होता है, उसके साइड में एक Roadside Stand यानी एक छोटा सा इस तरीके का जब स्टॉल लग जाता है जहाँ पे लोग छोटी-छोटी चीज़ें बेचते हैं, जैसे वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, बेरीज। आपने देखा भी होगा अगर कभी आप हाईवे रोड पे जा रहे हो तो सड़क के किनारे रोड स्टैंड यानी सड़क के किनारे एक छोटा सा स्टैंड लगा रहता है और वहाँ पे लोग छोटी-मोटी चीज़ें बेचते हैं। ये पुअर फार्मर्स होते हैं या गरीब लोग होते हैं जो क्या करते हैं, जो छोटी चीज़ें बेचते हैं ताकि वो अर्न कर पाए अपनी daily living. Okay, so that is known as a roadside stand. About the poet, poem start करने से पहले हम पोएट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। हमारे पोएट हैं Robert Frost. He was born in 1874. He was born in 1874 and died in the year 1963. He was a highly acclaimed American poet. Acclaimed यानी publicly praised, यानी जो पब्लिक थी, जो ऑडियंस थी, इनको बहुत पसंद करती थी और इनके काम को भी बहुत पसंद करती थी। और ये एक अमेरिकन पोएट थे ऑफ द ट्वेंटिएथ सेंचुरी। कौन सी सेंचुरी में? ट्वेंटिएथ सेंचुरी में। अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही है, ट्वेंटिएथ सेंचुरी के काफ़ी famous and well renowned poet थे Robert Frost. In the poem A Roadside Stand, Frost presents the lives of poor deprived people with pitiless clarity and with the deepest sympathy and humanity. तो ये जो पोम हम पढ़ रहे हैं द Roadside Stand, इसमें रॉबर्ट फ्रॉस्ट क्या बता रहे हैं? इन Roadside Stand यानी जो Roadside Stand पे जो फार्मर्स हैं, पुअर लोग हैं, जिन्होंने अपना स्टॉल खोल के रखा है कि लोग आएंगे और उनसे कोई चीज़ खरीदेंगे, उनके ऊपर उनको पिटी आ रही है, यानी दया आ रही है कि इनको कोई नोटिस नहीं कर रहा है, इनको कोई नहीं देख रहा और ये बेचारे पुअर फार्मर्स बहुत गरीब हैं, इनके पास खाने के लिए भी नहीं है। तो बेसिकली इनको बहुत क्या है, इन लोगों के साथ सिंपैथी है और ह्यूमैनिटी, यानी इनको लगता है कि इनके साथ कोई इंसानियत नहीं दिखा रहा है और कोई सिंपैथी नहीं शो कर रहा है, यानी कि इनको कोई सिंपथाइज नहीं कर रहा। ओके, सो इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे इस पोम में। Introduction of the poem. The poet contrasts his lives of the people who live in the villages and those who live in the cities. तो इस पोम में बेसिकली हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक कंपैरिजन पढ़ने वाले हैं गांव में रहने वाले विलेज यानी जो कंट्री साइड के रहने वाले लोग हैं उनके बीच में, और जो शहरों में रहते हैं लोग सिटीज़ में, इन दो टाइप के लोगों के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, सिटी के लोगों में और विलेज के लोगों में। He highlights the difficult situations of the deprived villagers who are aching for some money to lead a prosperous life. वो किसके बारे में यहाँ बता रहे हैं? वो बता रहे हैं उन विलेज के पुअर लोगों के ऊपर, लोगों के बारे में जिनके ऊपर उन्हें दया आ रही है। क्यों? क्योंकि ये जो पुअर लोग हैं इनके पास पैसे नहीं है, खाने को नहीं है, लोग बहुत गरीब हैं और ये चाहते हैं कि इनकी लाइफ भी सिटी के जो लोग हैं, शहर के जो लोग हैं उनके जैसे हो, उनके जैसे नहीं तो एटलीस्ट उतनी तो हो जाए कि इनके इनके विलेज में भी पैसा फ्लो होना स्टार्ट हो जाए, ताकि ये लोग इनके यहाँ से कुछ Roadside stand से कुछ खरीद लें, इनके पास पैसा आए तो ये भी अपनी इच्छाओं को, अपनी ड्रीम्स को पूरा कर सकते हैं और पेट भर खाना खा सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा, इनकी लाइफ वहाँ बहुत मिजरेबल है। The life of the poor people is very miserable, बहुत बुरी हालत है, because they have insufficient amount of money, क्योंकि इनके पास इतना सफिशेंट पैसा ही नहीं है जिससे ये लोग कोई अपना खाना पीना भी कंप्लीट करें, यानी अच्छे से पेट भर खाना भी नहीं खा सकते। It is the only money that can lift their living standard, but they don't have any. इनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है यानी इनकी जो ख़राब हालत है वो तभी सुधरेगी जब इनके पास पैसा आएगा, क्योंकि पैसे से ये लोग चीज़ें खरीद सकते हैं। लेकिन मुश्किल बात यही है कि इनके पास पैसा नहीं आ रहा। The poet wishes to relieve the pain of rural people at one stroke. तो पोएट इन लोगों की मुश्किल देखते हैं और सोचते हैं कि ये लोग कितनी मुसीबत में हैं, ये लोग अपनी बचपन से इतनी अपनी डिज़ायर्स, अपनी इच्छाओं को मारते हैं और कोई भी शहर का इंसान इतने ट्रैफिक रोड पर भी निकल रहा है, इनके Roadside stand को ध्यान भी नहीं दे रहा और इन लोगों को कोई पैसा नहीं मिल रहा। बेसिकली ये जो लोग हैं ये they are not begging, ये लोग इन सिटी के और ट्रैफिक के लोगों से भीख नहीं मांग रहे हैं, ये अपना छोटा सा Roadside stand बना के चीज़ें बेच के अपनी मेहनत का पैसा कमाना चाहते हैं। तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि कोई इन लोगों को इम्पोर्टेंस नहीं दे रहा और सोसाइटी में इनको एक्सेप्टेंस नहीं है, इन विलेज के, इन गांव के लोगों को। तो पोएट इनकी बुरी हालत देख के सोचते हैं कि मैं इनका जो पेन है, जो इनकी तकलीफ है, एक स्ट्रोक में ख़त्म कर दूं, यानी एक ही बार में ख़त्म कर दूं, उनको ऐसा लगता है क्योंकि ये लोग बहुत परेशान हैं। Okay, so all this we'll be studying in this poem. और यहाँ से हम वर्ड बाय वर्ड एक एक चीज़ का explanation समझेंगे पोम का। So let's begin with the explanation of the poem. The little old house was out with a little new shed in front at the edge of the road where the traffic sped. Traffic sped का मतलब क्या होता है? Fast movement of the traffic. A roadside stand that too pathetically pled. Pled यानी किसी से बहुत रिक्वेस्ट करना।
It would not be fair to say for a dole of bread. Dole of bread का मतलब क्या होता है? डोल ऑफ ब्रेड यानी डोनेशंस, यानी चैरिटी में जब हम किसी को कोई चीज़ देते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है Roadside stand की। इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो Roadside stand ऐसा दिखता है कि सड़क के किनारे छोटा सा स्टैंड है, वहाँ फ्रूट्स रखें, वेजिटेबल्स रखें। ये पुअर विलेज के जो फार्मर्स होते हैं, लोग होते हैं, इस तरीके से रखते हैं ताकि ये लोग कुछ पैसे कमा लें। तो वो बोल रहे हैं कि एक Roadside stand है वहाँ पर और एज में है, यानी सड़क के कोने में है और सामने से बहुत ट्रैफिक जा रहा है। ट्रैफिक स्प्रेड यानी कि बहुत सारी गाड़ियाँ वहाँ से आ जा रही हैं और सड़क के कोने में एक Roadside stand है और इस Roadside stand को कोई ध्यान नहीं दे रहा, कोई नहीं देख रहा कि वहाँ रुक के वो उन लोगों से कोई चीज़ खरीद ले, इनको कोई नोटिस ही नहीं कर रहा। और अब क्योंकि वहाँ कोई आता जाता भी नहीं है, उस Roadside stand जो स्टैंड है उसकी हालत इतनी पथेटिकली, इतनी बुरी तरीके से ख़राब हो गई कि अब तो इस स्टैंड को देखकर ऐसा लगता है कि वो उन लोगों से, यानी खुद स्टैंड जो है वो लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा है कि प्लीज़ आ जाओ और हमसे कुछ यहाँ से ख़रीद लो। फिर वो बोलते हैं कि it would not be fair to say for a dole of bread, यानी कि इसका ये मतलब नहीं कि इन पुअर फार्मर्स ने एक Roadside stand लगा के रखा है तो वो भीख मांग रहे हैं या उन लोगों से डोनेशन मांग रहे हैं कि हमें कोई दान में, डोनेशन में चीज़ें दे दो या पैसे दे दो। नहीं, ऐसा नहीं है। उन लोगों ने सामान रखे हैं, फ्रूट्स रखे हैं, वेजीज रखी हैं कि लोग आएँ और ख़रीदें। बेसिकली उनको मेहनत का पैसा कमाना है, ना कि लोगों से जो, अ, डोनेशंस या लोगों से कोई चैरिटी दान में कुछ नहीं चाहिए। But for some of the money the cash whose flow supports. तो वो कह रहे हैं कि वो किसके लिए Roadside stand उन्होंने खोल के रखा है, भीख मांगने के लिए या डोनेशंस के लिए नहीं, बल्कि पैसे कमाने के लिए, ताकि जैसे शहर में इतना अच्छे से लोगों के लाइफ में पैसा फ्लो हो रहा है, लोगों के पास पैसा आ रहा है, फिर वो लोग कोई चीज़ खरीद रहे हैं, इस तरीके से तो inflow and outflow of cash है कहाँ पर, शहरों में। तो उन, और वैसे है फ्लो, फ्लो जो कैश फ्लो है वो चाहते हैं कि हम उनकी विलेज, विलेज में भी हो, ताकि उनकी भी लाइफ सुधरे, उनकी भी लाइफ बेटर हो, उनके पास भी अच्छा खाना खाने के लिए हो। The flower of cities from sinking and withering faint. Faint का मतलब लाइफलेस। तो वो कह रहे हैं कि क्योंकि शहरों के लोगों के पास, सिटीज़ के लोगों के पास क्या है, पैसा है, वो लोग अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकते हैं, वहाँ पे कैश फ्लो है, तो इस वजह से उनकी लाइफ क्या है, बहुत कलरफुल है, क्योंकि उनको सब खुशियाँ मिल रही हैं। लेकिन ऑन the कॉन्ट्ररी अगर हम विलेज के लोगों की बात करें तो वहाँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वहाँ के लोगों की जो लाइफ है बहुत लाइफलेस है, बहुत डल है, क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं है, और पैसा नहीं है तो वो चीज़ें अच्छी अच्छी खरीद नहीं सकते, ना खाना सफिशेंट खरीद के खा सकते हैं। उनकी लाइफ बहुत लाइफलेस यानी डल है, बेजान ज़िंदगी उन बेचारों की, और वो लोग बहुत वीक और पुअर हैं।
आगे पढ़ते हैं। The polished traffic passed with a mind ahead, और if ever aside a moment then out of sorts. Polished का मतलब क्या है? रिफाइंड। और आउट ऑफ सॉर्ट्स का मतलब क्या होता है? इरिटेटेड। तो वो कह रहे हैं कि जो ट्रैफिक जितना भी जा रहा है, जितनी भी वहाँ से गाड़ियाँ आ रही हैं जा रही हैं, वो लोग कभी नहीं रुकते इन Roadside stand से कुछ खरीदने के लिए। उनका माइंड अहेड है, यानी वो देखते भी नहीं है एक नज़र कि यहाँ पे कोई Roadside stand लगा हुआ है, बस आगे बढ़ते चले जाते हैं अपनी ही धुन में। वो कह रहे हैं और कोई अगर गलती से रुक भी जाता है तो हमेशा आउट ऑफ सॉर्ट्स रहते हैं, यानी कि वो हम लोगों से हमेशा क्या रहते हैं, इरिटेटेड रहते हैं। At having the landscape made with the artless paint. Made का मतलब spoiled. Of signs with N turn wrong and S turn wrong. तो वो कह रहे हैं कि कोई नहीं रुकता हम लोगों के लिए यहाँ पर, अगर गलती से भूल से अगर कोई रुक भी जाता है तो वो हम पर इरिटेट होते हैं, हम पर गुस्सा होते हैं और कहते हैं कि तुमने पूरी ब्यूटी ख़राब कर दी है जगह की, तुमने सड़क पर एक इस तरीके से गंदा सा Roadside stand लगा दिया है। और वो क्या बोलते हैं कि जो एन है, जो नॉर्थ का डायरेक्शन है वो तुम्हारे यहाँ गलत लगा हुआ है, जो एस यानी जो साउथ का डायरेक्शन है वो तुम्हारे यहाँ गलत लगा है। तो कहते हैं कोई अगर गलती से रुकता भी है तो हमें इस तरीके से इरिटेट होता है हम पर और हम पे हमसे गलत बातें करता है। एक तो कुछ खरीद नहीं रहे हमसे, और अगर रुक भी रहे हैं उनके Roadside stand पे तो उनको अलग-अलग बातें सुनाने के लिए रुक रहे हैं। Offered for sale with berries and wooden quarts. Quarts का मतलब क्या होता है? अ मेजरिंग यूनिट। तो वो कह रहे हैं कि जो हम लोगों ने इतना सजा के रखे हुए हैं वुडन क्वार्ट्स, यानी कि लकड़ी के जो ऐसे बॉक्सेस होते हैं जिसमें एक मेजरिंग यूनिट होती है, उसमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हमने इतनी डेकोरेट करके लोगों के लिए रखी है कि कस्टमर्स आएंगे और कुछ खरीदेंगे। कहते हैं उनमें से तो हमसे कुछ खरीदते नहीं है, बस आते हैं और हम पर चिल्लाते हैं कि तुमने ब्यूटी ख़राब कर दी जगह की, यहाँ पे ये टपड़ा लगा के, यहाँ पे ये Roadside stand लगा के, और तुम्हारे यहाँ जितने नॉर्थ एंड साउथ के साइन बोर्ड्स हैं वो भी सब ख़राब हैं। और crook necked golden squash with silver warts. Crooked neck यानी बेंड नेक, और स्क्वॉश क्या होता है? It's a type of gourd, एक टाइप की सब्जी, जी ओ यू आर डी, जैसे लौकी होती है, गिलकी होती है, उस तरीके की ये भी एक सब्जी होती है, एक वेजिटेबल होती है। तो वो बोलते हैं, पोएट बोल रहे हैं, और क्यों, और क्या करते हैं वो लोग आके, एक तो इरिटेट होते हैं कि जगह तुमने गंदी कर दी है, तुम्हारे नॉर्थ एंड साउथ के साइन बोर्ड्स ख़राब हैं, और कुछ खरीदते तो है नहीं, बस हमको ये सुना के चले जाते कि देखो तुम लोगों ने जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स रखे हुए हैं वो कितनी गंदी क्वालिटी के, कितने गंदे हैं, डर्टी हैं, कौन खरीदेगा तुमसे। तो यहाँ पे Roadside stand के लोग ये बताना चाहते हैं कि कोई एक तो हम पर ध्यान नहीं देता, ना कोई रुकता है हमसे लेने के लिए, हमारी लाइफ कितनी कन-, इतनी मिजरेबल है, कंडीशन हमारी ख़राब है, और गलती से भूल से रुकते हैं तो हमें इस तरीके से चिल्लाते हैं, और हमारी जो चीज़ें हैं, जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हमने बेचने के लिए ऑफर में रखी हुई हैं, उनको भी गंदा बोल के चले जाते हैं कि बहुत डर्टी है और बहुत बैड क्वालिटी की है। तो यहाँ पे इनकी, इनके दुख का पता चल रहा है कि ये Roadside stand के लोग कितने दुख में हैं।
आगे पढ़ते हैं। और beauty rest in a beautiful mountain scene, you have the money but if you want to be mean, why keep your money this crossly and go along. तो ये जो लाइंस हैं, ये लाइंस हमारे पोएट बोल रहे हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, और किसके लिए, किसके बिहाफ में बोल रहे हैं? इन Roadside Stand के जो पुअर फार्मर्स हैं उनके बिहाफ में कह रहे हैं सिटी के लोगों को। वो कहते हैं कि तुम, कि ये जितनी भी जगह है, ये कितनी की जो, जो, जो जगह है जहाँ Roadside Stand लगा है वो कितनी ब्यूटी है, यहाँ पे ब्यूटीफुल माउंटेन के सीन्स हैं, तुम ये सब देखने के लिए रुक रहे हो और कहते हो कि हमारे पास पैसा है। सिटी के लोगों को कह रहे हैं, कह रहे हैं कि तुम्हारे पास पैसा है, अगर इतना ही पैसा है तो तुम इतने मीन क्यों हो, यानी कि इतने मतलबी क्यों हो कि जो पैसा है हमेशा अपने जेब में रख के चलते हो और तुम्हारे जेब से पैसा नहीं निकलता। इसका मतलब ये है कि वो बोल रहे हैं सिटी के लोगों को कि अगर तुम लोग इतने ही पैसे हो, इतनी ब्यूटीफुल जगहों पे घूमने के लिए निकल रहे हो, तो थोड़ा पैसा कुछ खरीद लो, यूज़ कर लो और ख़रीद लो इन Roadside Stand से कुछ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। इतने मीन, इतने मतलबी क्यों हो तुम लोग? To hurt to the scenery wouldn't be my complain so much as the trusting sorrow of what is unsaid. तो यहाँ पे जो Roadside Stand के लोग हैं वो क्या बोल रहे हैं कि हमारी किसी से कोई कंप्लेन नहीं है, कोई हमारी किसी से कोई गुस्सा नहीं है, बस हम चाहते हैं कि लोग हमारे यहाँ भी आएँ, रुकें, हमसे कुछ खरीदें, ताकि पैसा हम लोगों के पास भी आए और हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेटर हो जाए। और वो कहते हैं trusting sorrow. In Roadside Stand के लोगों ने ट्रस्ट किया था, उनको यकीन था कि चलो हम लोग एक Roadside Stand खोलेंगे, जो ट्रैफिक में हाईवे पे लोग होंगे वो देखेंगे, आएंगे, हमसे कुछ खरीदेंगे और हमारी लाइफ बेटर होगी। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और इनका जो ये ट्रस्ट था, था जो यकीन था कि हमारी लाइफ बेटर होगी, वो सॉरो यानी सैडनेस, दुख में कन्वर्ट हो गई। Here far from the city we make a roadside stand and ask for some city money to feel in hand. तो Roadside Stand के लोग ये बोल रहे हैं कि हमने शहर से इतनी दूर हाईवे रोड पे, सड़क के कोने पे अपना एक छोटा सा Roadside Stand खोला है, इस उम्मीद में कि कुछ लोग सिटी से आएंगे और जब हाईवे रोड क्रॉस करेंगे तो हमें नोटिस करेंगे, हमें देखेंगे और हमसे कोई चीज़ खरीदेंगे। लेकिन वो तो नोटिस भी नहीं करते और ना हमें देखते हैं। और हमें तो ये उम्मीद थी कि वो आएंगे, हमसे कुछ खरीदेंगे तो हमारे पास भी कुछ पैसा आएगा, हमारी भी लाइफ थोड़ी बेटर होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। And ask for some city money to feel in hand, to try if it will not make our being expand. तो बीइंग एक्सपैंड का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास पैसा आएगा तो हम भी एक्सपैंड होंगे, यानी हम भी बढ़ेंगे, हम भी डेवलप होंगे, हमारी लाइफ भी बेटर होगी, हमारे पास भी पेट भर खाना खाने को होगा।
And give us the life of the moving pictures promise that the party in power is said to be keeping from us. Moving pictures का क्या मतलब होता है? सिनेमा या मूवीज। तो यहाँ बता रहे हैं कि जो Roadside stand के पुअर फार्मर्स हैं उन्होंने कभी मूवी हॉल तो गए नहीं होंगे ना, अंदर कभी मूवीज़ या पिक्चर देखी होगी। उन्होंने इन मूवीज़ के जो होर्डिंग्स होते हैं, जो बैनर लगे रहते हैं सड़क पे, वो देखे होंगे और उनको ये देख के कुछ ऐसी पिक्चर्स, कुछ ऐसा उनको इमेजेस दिखी होंगी इन बैनर्स या होर्डिंग्स में कि जिसमें ऐसा लगता है कि लोगों की लाइफ बेटर हो रही है, अमीर लोग हो जा रहे हैं सडनली, गरीब लोग अमीर बन जा रहे हैं या उनकी लाइफ बेटर हो जा रही है। तो वो कहते हैं कि हमने कितना भी इन होर्डिंग्स पे, जो सिनेमा की होर्डिंग्स होती हैं, ये सब देखा है, वो हमें ऐसा लगता है कि प्रॉमिस कर रही है हमसे कि हमारी गरीबों के हम जिंद-, हमारा, हम गरीबों की ज़िंदगी भी बेटर होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा। पार्टी इन पावर का मतलब क्या है? गवर्नमेंट या पॉलिटिशियंस, जो भी गवर्नमेंट अभी पावर में है या जो भी पॉलिटिशियंस है, बड़े-बड़े नेता हैं, तो वो बोलते हैं कि जो भी पार्टी इन पावर है, जो भी बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस हैं, वो आते हैं और हमसे प्रॉमिस करके जा, चले जाते हैं कि आपकी लाइफ अच्छी होगी, आपको ये करा देंगे, आपका घर अच्छा बना देंगे, हमारी लाइफ बेटर करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये ग्रीडी हैं, ये बहुत लालची हैं क्योंकि इन्हें हमसे वोट चाहिए, लेकिन हमें बदले में ये कुछ नहीं देते और हमारी गरीबों की लाइफ वैसी की वैसी ही रह जाती है। It is in the news that all these pitiful kin are to be bought out and mercifully gathered in. Kin का मतलब क्या होता है? रिलेटिव्स, यानी बेसिकली यहाँ पे Roadside stand के लोगों की बात हो रही है। तो वो बोलते हैं कि हमने न्यूज़ देखी थी कि हम उस, उस न्यूज़, हमने न्यूज़ देखी थी और न्यूज़ में ये बात बताई जा रही थी कि हम जितने भी, अ, गरीब हैं, हम जितने भी पुअर Roadside stand के लोग हैं, हम पे तरस खाया जाएगा और हमें अच्छी अच्छी शहरों की जगहों पे लाया जाएगा, यानी बेटर लिविंग कंडीशंस में हम लोगों को शिफ्ट किया जाएगा, हमें एक जगह इकट्ठा करा जाएगा और हमें विलेज में रहने को नहीं बोला जाएगा। और हमारे घर कहाँ बनाए जाएंगे? To the, next to the theatre and store, यानी हम इतनी डेवलप्ड प्लेस पर हमको शिफ्ट किया जाएगा जहाँ आसपास थिएटर होगा, अलग-अलग स्टोर्स, दुकानें होंगी और हमारी लाइफ बेटर होगी। तो ये सब प्रोमिसेस उनको पॉलिटिशियंस आके करके जाते हैं या फिर उनको फेक न्यूज़ ऐसी देखने को मिलती है। Where they won't have to think for themselves any more. और इन जगहों पे जब उन्हें शिफ्ट करा जाएगा, उनकी लाइफ बेटर बनाई जाएगी, तो उनको फिर अपने बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट उनके लिए सब कर देगी और उनकी लाइफ बेटर बना देगी। लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं होता। While greedy, good doers, beneficent beasts of prey swarm over their lives enforcing benefits. Beneficent का मतलब क्या होता है? जेनरस।
यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं, और बीस्ट का मतलब क्या होता है? राक्षस, अ डेविल। तो यहाँ पर क्या बोला, बोल रहे हैं Roadside Stand के लोग इन पॉलिटिशियंस को कि ये बेनिफिशिएंट बीस्ट हैं, यानी ये बेनिफिशिएंट यानी जेनरस, दिखते तो जेनरस हैं, दिखते तो अच्छे हैं, लेकिन असलियत में बीस्ट होते हैं, यानी एक राक्षस के बराबर, एक डेविल के बराबर होते हैं, जो इन गरीबों से झूठे प्रोमिसेस करके जाते हैं इनको बेटर लिविंग कंडीशंस देने की और इनको बेटर लाइफ देने की, जो कि होती नहीं है। और वो क्या बोल रहे हैं कि ये जो बेनिफिशिएंट बीस्ट हैं, ये जो पॉलिटिशियंस हैं, ये बनते तो गुड डूअर्स हैं, यानी ऐसा दिखाते हैं कि हम तो बहुत अच्छे हैं और आपके लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी में ग्रीडी होते हैं, क्योंकि इनका हम गरीबों से कुछ ना कुछ मतलब छुपा हुआ रहता है। इनका क्या छुपा हुआ रहता है? कोई मतलब, यानी कि इनको इनसे वोट चाहिए। ओके, वो इनकी लाइफ से क्या लेना चाहते हैं? बेनिफिट्स, और benefits are in the form of votes. जब ये गरीब इनको वोट देंगे तो ये पॉलिटिशियंस और पावर में आएंगे, इनको सीट मिलेगी, और ये झूठे वादे करते हैं पावर से पहले। लेकिन जब इनका काम हो जाता है, जब इनका बेनिफिट, इनका मतलब निकल जाता है इन गरीबों से, वो इनकी लाइफ को कोई कंडीशन, इनकी लाइफ की कोई कंडीशन सही नहीं करते, और वैसे ही मिजरेबल कंडीशन में ये लोग रहते हैं हमेशा। That are calculated to soothe them out of their wits, and by teaching them how to sleep, they sleep all day, destroy their sleeping at night the ancient way. Soothe का मतलब क्या होता है? काम, किसी को काम करना, किसी को शांत करना। विट्स का मतलब क्या होता है? इंटेलिजेंस। आप कितने क्लेवर हो, कितने इंटेलिजेंट हो, कितने होशियार हो, वो आपकी विट्स होती है। तो वो ये बोल रहे हैं कि ये लोग क्या करते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं पॉलिटिशियंस की कैसे हमको काम करा जाए, यानी कैसे हमको शांत किया जाए, क्योंकि ये Roadside Stand के लोग, ये गरीब लोग क्या करते हैं, अब इन लोग वोट दे देते हैं, अब वोट देने के बाद इनका काम नहीं होता, इनको बेटर कंडीशंस नहीं मिलती, तो ये लोग क्या करते हैं, इनको क्रॉस क्वेश्चन करते हैं कि आपकी सरकार ने हमारे लिए कुछ नहीं किया, या इस तरीके के स्टेटमेंट्स इनको बोलते हैं। तो इन पॉलिटिशियंस को बहुत अच्छे से इनको काम करना आता है, बहुत अच्छे से इनको शांत करना आता है अपनी इंटेलिजेंस से, यानी अपनी होशियारी से, अपनी समझदारी से। और वो क्या इनको बोलते हैं, आप कुछ नहीं करना, आपको तो हम शहर में शिफ्ट कर देंगे और वहाँ आप पूरे दिन सोते रहना। अब यहाँ पे क्या बात हो रही है, जितने भी ये पुअर फार्मर्स होते हैं, जब ये गांव में रहते हैं तो इनका एक प्रॉपर स्लीपिंग पैटर्न होता है। ये पूरे दिन धूप में कड़ी मेहनत करते हैं और बहुत हार्ड लेबर करते हैं, और फिर ये लोग रात में सोते हैं, कंटिन्यूसली सोते हैं। तो यहाँ पर इनको बोला जा रहा है पॉलिटिशियंस द्वारा कि आपको जब हम शिफ्ट कर देंगे ना, तो आपको दिन भर कोई काम नहीं करना है, आप पूरे दिन सोते रहना, आपको पूरे दिन कोई काम नहीं करना, आप तो सिर्फ आराम करना, जो कि झूठे वादे होते हैं। और इससे क्या होता है, इनका स्लीपिंग पैटर्न जो होता है वो डिस्टर्ब होने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि इन्हें क्या लगता है अभी भी हम सोते ही रहेंगे, वहाँ जाके भी सिटी में भी हमें सोना ही है। तो इनका क्या होता है, जो एंशिएंट या जो पुराना स्लीपिंग पैटर्न है इनकी लाइफ में वो डिस्टर्ब हो जाता है।
The ancient way. Okay, आगे पढ़ते हैं। Sometimes I feel myself I can hardly bear the thoughts of so much childish longing in vain. अब ये जो लाइंस है, ये लाइंस कौन बोल रहे हैं? खुद रॉबर्ट फ्रॉस्ट, हमारी पोम के पोएट। वो बोल रहे हैं कि कभी-कभी मुझे ऐसा फील होता है कि मैं इन गरीबों की ये कंडीशंस देख के बेयर नहीं कर सकता अब, यानी अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता इनकी ये बुरी हालत देख के। और उनको the thought of so much childish longing in vain. Longing का मतलब क्या होता है? आपकी कोई डिज़ायर, आपकी कोई इच्छा जो बचपन से अभी तक इनकम्प्लीट है, पूरी नहीं हुई है। वेन यानी कि एम्प्टी, खाली है, अभी तक पूरी नहीं हुई है। तो वो बोल रहे हैं कि मैं इन लोगों की अब हालत नहीं देख सकता, क्योंकि ये जो गरीब लोग हैं ये हमेशा से गरीब हैं और इनकी लाइफ कभी भी बेटर नहीं हुई। और वो ये कहते हैं कि मैं ज-, मैं इन लोगों का वो हालत नहीं देख सकता कि इनकी बचपन की जो डिज़ायर्स हैं, लंबे समय से जो कुछ इच्छाएं हैं, चाइल्डिश मतलब ये लोग बड़े हो गए और बचपन से जो इनकी इच्छाएं हैं वो कभी पूरी नहीं हुई, इस उम्मीद में कि चलो कभी कुछ पैसा आएगा तो हम अपने ड्रीम्स, अपनी इच्छाओं को पूरा करेंगे, लेकिन वो इच्छाएं सिर्फ इच्छाएं बन के ही रह गई, कभी भी पूरी नहीं हुई, एम्प्टी रह गई, यानी खाली रह गई, पूरी नहीं हुई। The sadness that lurks near the peep open window there, that waits all day in almost open prayer. Lurks मतलब रिमेन हिडन, कोई चीज़ जो छुपी हुई है और हमेशा आपके इर्द गिर्द, आपके आसपास रहती है, है तो आपके अंदर छुपी हुई लेकिन कहीं ना कहीं आपके आसपास होती है। तो वो कह रहे हैं कि इन गरीब लोगों के चेहरों पे एक सैडनेस है, एक दुख की भावना है जो अब अंदर छुप गई है, क्योंकि इन्हें पता है वो हमारी बात कभी पूरी नहीं होगी, लेकिन फिर भी इनके आसपास वो सैडनेस रहती है क्योंकि पैसा नहीं है। नियर द ओपन विंडो यानी कि जो Roadside stand के जो खुली, अ, जो छत और जो खुली वो है विंडो, खिड़की है, उसके वो लोग वहीं बैठते हैं और अपना सामान बेचते हैं। तो वहीं जब वो लोग बैठे रहते हैं तो इनके दिलों में वो दुख है कि कोई आ नहीं रहा, कोई गाड़ी नहीं रुक रही हमारे Roadside stand से कुछ खरीदने के लिए। और इनकी जो इच्छाएं हैं जो बचपन से वो अंदर ही दबी रह जाती है, क्योंकि पैसा नहीं आ रहा तो इच्छाएं भी पूरी नहीं होंगी। और ये लोग बेचारे पूरे दिन वेट करते रहते हैं खुले आसमान के नीचे कि अभी कोई आएगा, कोई हमसे कुछ खरीदेगा, कोई एक फ्रूट्स ले जाएगा या कोई वेजिटेबल्स ले जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। For the squeal of brakes, the sound of a stopping car, of all the thousand selfish cars that pass, just one to inquire what a farmer's prices are. तो वो ये बोल रहे हैं कि हम लोग पूरे दिन, Roadside stand के जो लोग हैं वो बोल रहे हैं हम लोग पूरे दिन वेट करते हैं स्क्वील ऑफ ब्रेक के, यानी जब हम बहुत तेज़ कोई हाईवे पे गाड़ी चलती है और एकदम रुकती है तो कैसी आवाज़ आती है ब्रेक लगने की, उससे उसकी आवाज़ को हम स्क्वील ऑफ ब्रेक्स कहते हैं।
तो जो ये गरीब लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि हम पूरा दिन सिर्फ वेट करते रहते हैं कि अब कोई ब्रेक लगने की आवाज़ आएगी, यानी अब शायद कोई कार रुकेगी और हमसे कुछ सामान खरीदेगी, लेकिन कोई कार रुकती ही नहीं है। और सारे लोग, इतने हज़ारों लोग जो वहाँ से निकलते हैं अपनी कार्स में, वो बहुत सेल्फिश हैं, यानी अपने बारे में ही सोचते हैं, हम गरीबों के बारे में नहीं सोचते कि इन लोगों से भी कुछ खरीद लिया जाए। और अगर भूले से भूले भटके गलती से अगर कोई कार रुकती भी है तो क्या इंक्वायर करने के लिए, क्या पूछने के लिए रुकती है उन फार्मर्स से कि क्या प्राइस है, तुम जो बेच रहे हो, तुम, तुम्हारा प्राइस क्या है, क्या प्राइस है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का, और पूछते हैं, फिर खरीदते नहीं और आगे बढ़ के चले जाते हैं। तो इतनी सेल्फिश लोग हैं जिसके बारे में Roadside Stand के जो फार्मर्स हैं बता रहे हैं। And one did stop but only to plough up grass in using the yard to back and turn around. Plough up grass का मतलब है डिस्ट्रॉय द ग्रास। जहाँ पे Roadside Stand है वहीं आसपास घास लगी हुई है, यानी वहाँ पे ग्रास है। तो वो बोल रहे हैं कि एक गाड़ी रुकी थी, लेकिन क्यों रुकी, उसको बैक एंड फोर्थ, यानी कि Roadside Stand का जो एरिया है उसको वहाँ से अपनी कार को सिर्फ टर्न करनी थी, बैक लेके और आगे बढ़नी थी, और जितनी भी ग्रास थी Roadside Stand के पास में वो उखाड़ के चले गए, क्योंकि वहीं पे कार आई, टर्न लिया, रिवर्स लिया कार ने। तो कहते वो रुकी तो सही लेकिन हमसे कुछ खरीदा नहीं, और उसके बदले उल्टा हमारे पास में जो ग्रास है जहाँ पे हमारा Roadside Stand है उसको प्लो अप यानी उखाड़ के चली गई वो गाड़ी। And another to ask the way to where it bound, it was bound. और एक दूसरी गाड़ी रुकी, उन्होंने भी कुछ नहीं खरीदा और उन्होंने क्या पूछने के लिए रुके कि आगे का रास्ता कैसे या डायरेक्शंस पूछने के लिए उन्होंने वहाँ पे रुके। And another to ask could they sell it a gallon of gas, they couldn't, this crossly, they had none, didn't it see. तो अब वो लोग थोड़े इरिटेट हो रहे हैं और वो कह रहे हैं एक गाड़ी और रुकी और क्या पूछने को रुकी, क्या आपके पास गैलन ऑफ गैस है, जो गाड़ियों में सीएनजी डलता है या कोई पेट्रोल स्टेशन में जो गैस मिलती है वो, कहते हैं आपके पास गैस है क्या। तो अब वो और गुस्सा हो गए, वो बोलते हैं कि क्या उनको दिखता नहीं है कि हम लोग एक Roadside Stand सड़क किनारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स लगा के बैठे और यहाँ पे कोई गैस नहीं मिलेगी, यानी यहाँ पे कोई पेट्रोल डीजल सीएनजी यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, उनको दिखता नहीं है। यानी बेसिकली वो उनके बोलते हैं ना जले पे नमक छिड़कने वाली बात वो करते हैं कि ऑलरेडी वो परेशान है, कोई रुक नहीं रहा, उनके पास पैसा नहीं है, कोई उनसे कुछ खरीद नहीं रहा, और गलती से आप रुक भी रहे हो तो क्या पूछने के लिए कि क्या आप गैस बेचते हो। तो इसलिए वो गुस्सा हो रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उनको दिखाई नहीं देता कि यहाँ गैस नहीं मिलती। No, in country money the country scale of gain the requisite lift of spirit has never been found. तो यहाँ पे बोल रहे हैं पोएट, वो कह रहे हैं कि जित-, इन लोगों के मन में, ये Roadside Stand के जितने भी गरीब लोग हैं, पुअर लोग हैं, इनके मन में इच्छा है कि हम लोग भी सिटी के जैसे लोग हैं उनके जैसे अपनी लाइफ को रखें, वैसी नहीं तो रखें, एटलीस्ट कुछ पैसे का फ्लो हो जाए यहाँ पे जो हमारी लाइफ बेटर हो जाए।
जैसा गेन, जैसे बेनिफिट्स सिटी के लोग एंजॉय कर रहे हैं, वैसा गेन और बेनिफिट्स हम लोग भी एंजॉय करें। लेकिन और ये स्पिरिट है इनके अंदर, ये ऐसा एंथुजियाज्म है इनके अंदर, इन लोगों के अंदर ऐसा स्पिरिट है, यानी इन लोगों के अंदर ऐसी एंथुजियाज्म है, इच्छा है कि सिटी को, सिटी के लोग जैसा गेन्स जो है, बेनिफिट्स जो एंजॉय करते हैं, हम लोग भी वैसा एंजॉय करें। और ये इनके अंदर इच्छा होती है। जैसे ही वो लोग देखते हैं कि कोई गाड़ी रुक नहीं रही उनके Roadside stand पर, आगे निकल जा रही है, ये स्पिरिट उनकी वापस गिर जाती है। लेकिन जब देखते हैं कोई गाड़ी आ रही है तो उनकी स्पिरिट उठ जाती है वापस, वो उनके मन में वो इच्छा जाग जाती है कि चलो कोई आया है खरीदने। और फिर जब वो देखते हैं कि कोई खरीदने नहीं आया है और सिर्फ फालतू की बात करने आया है कि यहाँ पे गैस मिलती है क्या, यहाँ पे आपके डायरेक्शंस अच्छी नहीं है, तुम लोगों ने ब्यूटी ख़राब कर दी जगह की, ये सब बातें सुनते हैं तो उनकी स्पिरिट्स वापस डाउन हो जाती हैं, उनकी इच्छा वापस ख़त्म हो जाती है और वो सैडनेस में आ जाते हैं। और so the voice of the country seems to complain. Country यानी कि कंट्री साइड या पीपल लिविंग इन विलेज, उन्हें हम कंट्री पीपल भी कहते हैं। वो कहते हैं poet, I can't help owing the great relief it would be to put this people at one stroke out of their pain. At one stroke मतलब विथ वन ब्लो, एक ही बार में। तो पोएट जो रॉबर्ट स्ट्रॉक, रॉबर्ट फ्रॉस्ट है, वो कहते हैं कि इन लोगों की इतनी बुरी हालत देख के मुझे बहुत बुरा लगता है, मुझे बहुत ख़राब लगता है कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। वो कहते हैं मेरा मन तो करता है कि मैं इन लोगों की जो तकलीफ़ है, जो दिक्कत है, वो एक ही स्ट्रोक में, एक ही बार में ख़त्म कर दूं और इनका जितना पेन, जितना दुख है इनका एक ही बार में ख़त्म कर दूं। लेकिन ये जो पेन ख़त्म होगा ये लॉन्ग टर्म के लिए नहीं चलेगा, एक ये शॉर्ट टर्म के लिए चलेगा। क्योंकि अगर मैंने इनका पेन एक बार में ख़त्म कर दिया, इनको कुछ पैसे दे दिए, इनको एक बार में निकाल दिया, तो ये वापस वो पैसे को यूज़ कर लेंगे और वो ख़त्म हो जाएगा। जो डेली इनकम, जो डेली का बिजनेस है इनका, वो नहीं चलेगा और फिर से उनको वो यही सिचुएशन फेस करनी पड़ेगी कि पैसे ख़त्म हो गए एंड फिर से उनको Roadside stand लगाना पड़ेगा और फिर से सिटी के लोग रुकेंगे नहीं और उनको इनके साथ इतना बेकार और बुरा बिहेवियर करेंगे। तो वो कहते हैं कि मैं इनकी तकलीफ़ें एक ही बार में ख़त्म कर दूं, लेकिन वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं चलेंगी, वो शॉर्ट टर्म होंगी। And then next day as I come back into the sane, I wonder how I should like you to come to me and offer to put me gently out of my pain. Sane का मतलब होता है रियलिटी। यहाँ पे सेन का क्या मतलब है? रियलिटी। तो वो कह रहे हैं कि एक बार में तो इनकी प्रॉब्लम नहीं ख़त्म कर पाऊंगा, मैं कर पाऊंगा, लेकिन वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, वो शॉर्ट टर्म के लिए चलेंगी। तो पोएट कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि कोई आए मेरे पास जो बोले कि चलो ठीक है, इनकी प्रॉब्लम, इनकी लाइफ से इस प्रॉब्लम को हम निकालें। और वो बोलते हैं कि फॉर एग्जाम्पल आप मुझे ही ले लो, पोएट खुद बोल रहे हैं कि फॉर एग्जाम्पल आप मुझे ले लो, अगर मैं इन लोगों का, इन Roadside stand के जो लोगों का पेन है, जो इनकी तकलीफ़ है, उनको तकलीफ़ में देख के मुझे तकलीफ़ हो रही है, मुझे पेन हो रहा है, और कोई मेरे पास आएगा और बोलेगा कि अरे ठीक है ना, वो लोग ठीक हो जाएंगे, ऐसा वैसा, मुझे मनाने की कोशिश करेंगे तो ठीक है।
थोड़ी देर के लिए मैं भूल जाऊंगा कि मुझे उनकी तकलीफ़ से तकलीफ़ हो रही है, भूल जाऊंगा, लेकिन मैं जब वापस सेन में आऊँगा, वापस रियलिटी में आऊँगा, वापस से उन लोगों की ये बुरी और मिजरेबल कंडीशन देखूंगा, तो मैं फिर से पेन में आ जाऊंगा, फिर से मुझे वो तकलीफ़ दिखने लगेगी। तो बोल रहा है, तो पोएट बोल रहे हैं कि जैसे मुझे कोई शॉर्ट टर्म के लिए इस तकलीफ़ से बाहर निकाल सकता है, और जब मैं उन लोगों को देखूंगा और उनकी बुरी कंडीशन देखूंगा तो वापस मुझे वैसा ही बुरा फील होने लगेगा, वापस मुझे पेन फील होने लगेगा इन गरीबों की कंडीशन देख के। तो कह रहा है, कह रहे हैं पोएट, जैसे मेरी जो ये, जिस सिचुएशन से जब मैं बाहर आऊँगा, जब मेरी ये सिचुएशन शॉर्ट टर्म के लिए होगी तो इन बेचारे गरीबों की भी ये सिचुएशन शॉर्ट टर्म के लिए होगी। अगर मैं कोशिश भी करता हूँ इन लोगों को एक बार में इनकी तकलीफ़ें ख़त्म करने का, तो वो शॉर्ट टर्म के लिए होंगी, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं जाएगी, क्योंकि वापस उनकी ये कंडीशन हो जाएगी। सो पोएट बेसिकली बहुत दुख फील कर रहे हैं, बहुत बुरा फील कर रहे हैं Roadside stand के पुअर फार्मर्स के लिए, और चाहते हैं कि हम सब मिलकर उनकी मदद करें, उन्हें सपोर्ट करें, ताकि वो लोग अपनी डेली अर्निंग्स लिव करें, क्योंकि वो भीख नहीं मांग रहे हैं, वो डोनेशंस नहीं मांग रहे हैं, वो अपने मेहनत से चीज़ें बेचकर कमा के अपनी लाइफ की कंडीशंस बेटर करना चाहते हैं, जैसे लाइफ की कंडीशन सिटी के लोगों की बेटर है, एग्जैक्टली उसी तरह वो भी चाहते हैं, ताकि उनकी इच्छाएं पूरी हो सकें और वो लोग कंफर्टेबली पेट भर खाना खा सकें। ओके, सो यहाँ पे हमारे पोम का explanation खत्म होता है। Now let's discuss some important poetic devices used in the poem. तो पहला पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है transferred epithet. A transferred epithet is an adjective that serves to characterize something. तो ट्रांसफर्ड एपिथेट का मतलब क्या होता है? कोई ऐसी एडजेक्टिव यूज होती है किसी ऐसी चीज़ के साथ जो नॉन लिविंग थिंग होती है। जैसे कि पहली चीज़ हुई है पॉलिश्ड ट्रैफिक। पॉलिश्ड यानी कि पॉलिश कौन करता है? हम इंसान करते हैं, ये एडजेक्टिव है। और किसके साथ यूज हुआ है? ट्रैफिक, जो कि एक नॉन लिविंग थिंग है। दूसरा है सेल्फिश कार्स। अब सेल्फिश कौन होते हैं? ह्यूमंस होते हैं। ओके, ये एक एडजेक्टिव है, वो किसके साथ यूज हुआ है? कार्स के साथ, जो कि एक नॉन लिविंग थिंग है। तो यहाँ पे ट्रांसफर्ड एपिथेट यूज हुआ है। फिर सेकंड पोएटिक डिवाइस है personification. It is a device in which we give human characteristics to animals, plants और नॉन लिविंग थिंग्स। जब हम ह्यूमन की क्वालिटीज, ह्यूमंस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स किसके साथ एसोसिएट कर देते हैं? नॉन लिविंग थिंग्स, एनिमल्स या प्लांट्स के लिए, उसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। जैसे the sadness that lurks behind the window. अब विंडो क्या है? एक नॉन लिविंग थिंग है। और सैड कौन होता है? सैड इंसान होते हैं। तो ये इंसानों की क्वालिटी एक नॉन लिविंग थिंग के साथ आपने एसोसिएट करी, तो ये हुआ पर्सोनिफिकेशन। एक और लाइन है जहां पर पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है, वो है the roadside stand that too pathetically plead. Pathetically plead यानी बुरी तरीके से रिक्वेस्ट करना। ओके, रिक्वेस्ट कौन करता है? इंसान करते हैं। और यहाँ पे रिक्वेस्ट कौन कर रहा है? Roadside stand खुद रिक्वेस्ट कर रहा है लोगों से कि आ जाओ और हमारे स्टैंड से कुछ खरीदो। तो जो प्लेड करता है यानी जो रिक्वेस्ट करता है वो इंसान करते हैं। तो ये एक ह्यूमन क्वालिटी है जो कि एक non living thing road side stand से एसोसिएट कर दी है, इसलिए यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है।
फिर नेक्स्ट है alliteration. It is a poetic device in which a number of words having the same first consonant sound occur close together in a series. जैसे कि हम सबको पता है कि वावल्स कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये फाइव लेटर्स वावल्स होते हैं और इन सारे लेटर्स को, इन फाइव लेटर्स को छोड़ के जितने भी लेटर्स होते हैं उन्हें हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। जब एक ही लाइन में दो तीन वर्ड्स साथ में आते हैं और उन वर्ड्स के फर्स्ट लेटर्स कॉन्सोनेंट्स होते हैं, वहाँ एलिट्रेशन यूज होता है। जैसे कि ग्रीडी गुड डूअर्स, यहाँ पे क्या है, ग्रीडी एंड गुड, दो वर्ड्स यूज हुए हैं और दोनों के फर्स्ट लेटर्स क्या हैं, G, which is a consonant. फिर दूसरा है beneficent beasts of prey, again क्या यूज हुआ है, बेनिफिसेंट बीस्ट, दोनों के फर्स्ट लेटर्स हैं बी, यानी कि यहाँ पे क्या यूज हुआ है, ऑलिट्रेशन। फिर पथेटिकली प्लेड, अगेन दो वर्ड साथ में यूज हुए हैं और दोनों के फर्स्ट लेटर्स है P, which is a consonant, that means यहाँ पर एलिट्रेशन यूज हुआ है। देन फोर्थ आपका पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है oxymoron. It is a device in which two words with opposing meanings are used together intentionally for effect. जब दो वर्ड्स साथ में यूज होते हैं और दोनों वर्ड्स का ऑपोजिट मीनिंग होता है, उन दो वर्ड्स को जब हम साथ में यूज करते हैं पोम में अच्छा इफेक्ट लाने के लिए, उससे हम कहते हैं ऑक्सीमोरॉन। यहाँ पे क्या यूज हुआ है, ग्रीडी गुड डूअर्स। एक वर्ड है ग्रीडी, दूसरा वर्ड है गुड डूअर्स। ग्रीडी मतलब जो लोग लालची होते हैं और गुड डूअर्स मतलब जो लोग सबके लिए गुड करते हैं, अच्छा करते हैं। तो दोनों क्या है वर्ड्स, ऑपोजिट वर्ड्स हैं और दोनों को साथ में यूज किया गया है पोएम में अच्छा इफेक्ट लाने के लिए। सेकंड क्या यूज हुआ है, बेनिफिसेंट बीस्ट्स ऑफ प्रे। तो पहला वर्ड क्या है, बेनिफिशेंट। बेनिफिशेंट यानी वो लोग जो बहुत जेनरस होते हैं, बहुत काइंड होते हैं, जो सबके साथ अच्छा करते हैं। और दूसरा वर्ड क्या यूज हुआ है, बीस्ट। बीस्ट यानी कि राक्षस, अ डेविल। तो जो लोग अच्छा करते हैं वो राक्षस की तरह होते हैं। तो बेनिफिशेंट और बीस्ट दो वर्ड साथ में यूज हुए और दोनों का मीनिंग ऑपोजिट है। पोम में अच्छा इफेक्ट लाने के लिए इन वर्ड्स को यूज करते हैं और इसी पोएटिक डिवाइस को हम कहते हैं oxymoron. So children, we come to end of this session. I hope आपको पूरी पोम का explanation अच्छे से आया होगा समझ में और साथ में पोएटिक डिवाइसेस भी आए होंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस बच्चों यूट्यूब पर नहीं मिलते तो आप हमारे वीडियोस को हमारी वेबसाइट से भी डायरेक्टली देख सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, आपको गूगल पे हमारी वेबसाइट का नाम डालना है जो कि है Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट का नाम डालेंगे इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे सारी क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th, 8th and so on. For example आपको क्लास 11th की इंग्लिश सब्जेक्ट की वीडियोस देखनी है तो आप क्लास 11th पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके की एक लिस्ट आ जाएगी आपके सामने सारे टीचर्स की जो अलग-अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं क्लास 11th में। वहीं पर लास्ट ऑप्शन यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट है which is English जो मैं लेती हूँ। आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने पूरी लिस्ट आ जाएगी उन चैप्टर्स की जो मैंने पढ़ाए हुए हैं, जिनके वीडियोस रिकॉर्ड हुए हैं। तो <clears throat> फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर हॉर्नबिल बुक का first chapter the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो मैं उस पर क्लिक करूँगा और जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चिल्ड्रन आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब से आपको वीडियोस नहीं मिल रही तो इजीली वेबसाइट पर आप हमारे वीडियोस कैसे एक्सेस कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लाने वाली हूँ इसी पोम की समरी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो तब तक लिए stay tuned, bye bye and take care.